हेलो my dear students, काफ़ी दिनों से एक चीज़ का इंतज़ार था सभी ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स को, बोर्ड क्लास के बच्चों को, कि बोर्ड की साइट के ऊपर जो है वो Blueprint जो है अपलोड नहीं हुए, मॉडल पेपर अपलोड नहीं हुए बेटा, तो वो इंतज़ार खत्म हुआ। बोर्ड ने अपनी साइट पे बेटा Blueprint और मॉडल पेपर दोनों ही अपलोड कर लिए हैं। तो आज बेटा अपन Blueprint लेके आए हैं अपने फिजिक्स का, ठीक है। तो फिजिक्स में हमेशा की तरह इस बार भी बेटा वही टोटल छप्पन मार्क्स के क्वेश्चन है बेटा, ठीक है। और अपना टाइमिंग वही पहले भी सवा तीन घंटे थे, अब भी सवा तीन घंटे हैं बेटा। क्वेश्चन पैटर्न में कुछ चेंज किया है बेटा, वो भी अपन देखेंगे। तो यहाँ पर जो चेंज किया है उस चेंज के अकॉर्डिंग देखें कि जो इस बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है बेटा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है उनकी संख्या बढ़ा दी है, सोलह क्वेश्चन कर लिए गए हैं। और सोलह क्वेश्चन की मार्किंग जो है बेटा, हाफ ऑफ मार्क्स की टोटल मार्किंग जो है वो आठ नंबर के है बेटा। तो आठ मार्क के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा, पर क्वेश्चन जो है वो हाफ मार्क्स का है। क्वेश्चन की जो संख्या होगी वो होगी बेटा सोलह। वैसे ही फिल इन द ब्लैंक्स भी रखे हैं बेटा, इस बार फिल इन द ब्लैंक्स जो है वो दस रखे हैं। फिल इन द ब्लैंक्स जो है बेटा ध्यान सुनना, दस फिल इन द ब्लैंक्स है। ईच फिल इन द ब्लैंक्स जो है वो हाफ मार्क्स का है और इसके टोटल मार्किंग है बेटा पांच नंबर की बेटा, पांच नंबर। नेक्स्ट जो है शॉर्ट क्वेश्चन रखे हैं, very short question, very short question की जो संख्या रखी है वो इन्होंने आठ रखी है इस बार, और हर वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो है वन मार्क्स का है, तो इसमें भी टोटल आठ नंबर जो है मिल रहे हैं। शॉर्ट क्वेश्चन जो है इनकी संख्या इस बार बारह है बेटा, ट्वेल्व क्वेश्चन जो है वो आपको शॉर्ट क्वेश्चन में मिल रहा है और हर शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो डेड मार्क्स का है बेटा, डेड नंबर का, वन एंड हाफ का है, और इसकी टोटल मार्किंग जो है वो अट्ठारह की है। दीर्घ क्वेश्चन जो है, ठीक है, वो आपके तीन क्वेश्चन है जो सेक्शन सी के रहेंगे, ठीक है, ये सी सेक्शन में आएंगे, स में आएंगे दीर्घ क्वेश्चन, और सी सेक्शन के अंदर जो है वो तीन क्वेश्चन है बेटा, और तीनों क्वेश्चन जो है ईच क्वेश्चन तीन मार्क्स है, तो टोटल नौ नंबर के क्वेश्चंस मिलेंगे इसमें। और लास्ट द सेक्शन जो है डी सेक्शन, डी सेक्शन के अंदर बेटा निबंधात्मक क्वेश्चन दो क्वेश्चन आएंगे चार चार नंबर के, तो इसमें टोटल आठ मार्क्स जो है बेटा, टोटल आठ मार्क्स है। तो यहाँ पर चार सेक्शन बनाए गए हैं, अ ब स द। तो यहाँ पर टोटल जो क्वेश्चन बनने वाले हैं इस बार पेपर के अंदर वो इक्यावन क्वेश्चन है बेटा, इक्यावन क्वेश्चन है बेटा, और मार्किंग छप्पन नंबर की। तो यहाँ पर जो मेजर चेंज किया गया वो इस बार ये कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और फिल इन द ब्लैंक थे उनको हाफ ऑफ मार्क्स से कर लिए और नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो बढ़ा दिए गए बेटा। नेक्स्ट अगर अपन चैप्टर वाइज देखें तो चैप्टर वाइज भी इस
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूल फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
बार जो फर्स्ट चैप्टर है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, उसके अंदर टोटल मार्किंग है वो चार नंबर की है। सेकंड जो है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटर की, उसमें तीन मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। इलेक्ट्रिक करंट में से चार मार्क्स के हैं, और डायनेमिक चार्ज और मैग्नेटिज्म में से जो है वो चार नंबर के क्वेश्चन है। फिफ्थ नंबर चैप्टर में से चुंबकत्व एवं द्रव्य में से तीन नंबर के क्वेश्चन आएंगे। ईएमआई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में चार नंबर के क्वेश्चन है, एसी के अंदर पांच के हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बेटा पहले भी दो नंबर का था, इस बार भी दो नंबर का है। रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स बेटा इन्होंने काफी अच्छे मार्क्स खींच लिए। रे ऑप्टिक्स में से सात नंबर के क्वेश्चंस आएंगे और वेव ऑप्टिक्स में से पांच नंबर के क्वेश्चन आएंगे बेटा। किस चैप्टर में से कौन कौन सा क्वेश्चन बनने वाला है वो भी मैं अभी बताऊंगा आपको। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट या मैटर वेव को देखें तो इसमें चार मार्क्स के क्वेश्चन है, एटम में से भी चार के हैं, न्यूक्लियस बेटा तीन मार्क्स के क्वेश्चंस लेके आएगा और सेमीकंडक्टर बेटा आपके पास फोर मार्क्स का होगा बेटा। ये अब इनमें से कौन सा क्वेश्चन किस पैटर्न का बनेगा चैप्टर वाइज वो भी अपन देखें तो Blueprint के अंदर बोर्ड ने साफ साफ बता रखा है शॉर्ट क्वेश्चन कहां से आएगा, फिल इन द ब्लैंक्स कहां से आएगा, ये पूरा जो है डिस्क्रिप्शन उन्होंने दिया है बेटा। ये तो अगर अपन देखें तो यहां पर जो अपना फर्स्ट चैप्टर है जो चार नंबर का है, इनमें तीस, इसमें तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे बेटा, तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें भी एक आपका ऑब्जेक्टिव होगा और एक जो होगा बेटा आपका फिल इन द ब्लैंक होगा और एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा सी सेक्शन का आएगा बेटा, सी सेक्शन में, ठीक है। इस सी सेक्शन के अंदर आपको ऑप्शन सी सेक्शन में आपको अथवा में भी क्वेश्चन मिलेंगे बेटा। ये जो लॉन्ग क्वेश्चन मिलेगा सी सेक्शन में वो टू प्लस वन में होगा, मतलब इसके क्वेश्चन के दो पार्ट होंगे, एक वन मार्क्स का होगा और एक जो होगा वो टू मार्क्स का होगा। तो टोटल तीन क्वेश्चन है, मार्किंग चार नंबर की है। वैसे सेकंड चैप्टर को देखें तो सेकंड चैप्टर में टोटल तीन नंबर के क्वेश्चंस आएंगे, इसमें एक ऑब्जेक्टिव है और एक जो है आपका शॉर्ट और एक वेरी शॉर्ट है बेटा। शॉर्ट क्वेश्चन जो है आपका डेढ़ मार्क्स का है और वेरी शॉर्ट जो है वो एक नंबर का बनेगा। फोर्थ चैप्टर, थर्ड चैप्टर जो है अपना इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट में टोटल पांच क्वेश्चन बन रहे हैं बेटा, ध्यान देना बेटा, पांच क्वेश्चन बन रहे हैं। इन पांच क्वेश्चन में भी देखा जाए तो दो ऑब्जेक्टिव है बेटा, इस बार दो ऑब्जेक्टिव है, एक फिल इन द ब्लैंक है, एक वेरी शॉर्ट है और एक शॉर्ट है। इस चैप्टर में बेटा शॉर्ट क्वेश्चन जो होगा वो न्यूमेरिकल के फॉर्म में आएगा बेटा, न्यूमेरिकल की फॉर्म में आने के Blueprint के अकॉर्डिंग देखा जाए तो न्यूमेरिकल फॉर्म बनेगा बेटा। नेक्स्ट जो है गतिमान आवेश और चुंबकत्व, चौथा जो चैप्टर है वो चार नंबर का है और इसमें एक ऑब्जेक्टिव, एक फिल इन द ब्लैंक और एक सी सेक्शन का लॉन्ग क्वेश्चन आएगा बेटा, सी सेक्शन का लॉन्ग क्वेश्चन आएगा जो टू प्लस वन में आएगा, टू प्लस वन में आएगा। फिफ्थ नंबर चैप्टर जो है वो तीन नंबर का क्वेश्चन आएंगे बेटा, तीन नंबर के तीन क्वेश्चन आएंगे बेटा, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक एक क्वेश्चन आएगा, एक वेरी शॉर्ट और एक शॉर्ट बेटा। ईएमआई चैप्टर की बात करें तो ईएमआई चैप्टर में चार नंबर के क्वेश्चन है और टोटल तीन क्वेश्चन बनेंगे, एक वेरी शॉर्ट बनेगा और दो शॉर्ट बनेंगे बेटा। एक वेरी शॉर्ट मतलब एक नंबर का, दो वेरी शॉर्ट मतलब one and half, one and half. इसमें एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनेगा बेटा, ईएमआई में से न्यूमेरिकल आएगा बेटा, श्योर है।
एसी देखें, अल्टरनेटिंग करंट, अल्टरनेटिंग करंट में भी बहुत अच्छा स्कोर कर रहा है बेटा, पाँच नंबर के क्वेश्चन देगा आपको, तीन। तो यहाँ पर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, एक फिल इन द ब्लैंक है और एक लॉन्ग डी सेक्शन का बेटा, डी सेक्शन सी का नहीं डी सेक्शन का मिलेगा। और अगला जो चैप्टर है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ईएमडब्ल्यू, वो दो क्वेश्चन दो मार्क्स से एक ऑब्जेक्टिव मिलेगा और एक आपको शॉर्ट मिलेगा बेटा, मतलब वन एंड हाफ का मिलेगा, डेढ़ मार्क्स का मिलेगा। नेक्स्ट जो है सबसे बेस्ट और सबसे स्कोरिंग जो टॉपिक है रे ऑप्टिक्स बेटा, पाँच क्वेश्चन लेके आएगा आपके सामने, पाँच क्वेश्चन। पाँच क्वेश्चन में आपको बता दूँ, एक क्वेश्चन तो आपका लॉन्ग बनेगा बेटा, जो सिंपल सिंपल सा आप देखोगे तो माइक्रोस्कोप पे जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव, एक फिल इन द ब्लैंक है, एक शॉर्ट है जो न्यूमेरिकल की फॉर्म में आ सकता है और एक लॉन्ग क्वेश्चन है बेटा, थ्री प्लस वन की फॉर्म में आएगा या वन प्लस थ्री की फॉर्म में आएगा। वेव ऑप्टिक्स में पाँच नंबर के क्वेश्चन आएँगे, पाँच क्वेश्चन मिलेंगे, इसमें एक ऑब्जेक्टिव, एक फिल इन द ब्लैंक, एक शॉर्ट क्वेश्चन मिलेगा आपको, एक नहीं दो शॉर्ट क्वेश्चन मिलेंगे और एक वेरी शॉर्ट मिलेगा बेटा। फिर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट या रेडिएशन के देखें तो इसमें भी दो ऑब्जेक्टिव है, एक वेरी शॉर्ट है, एक fill in the blank question है और एक शॉर्ट है बेटा, एक वेरी शॉर्ट है और एक शॉर्ट। इस शॉर्ट की वैल्यू जो आएगी, शॉर्ट जो क्वेश्चन आएगा वो न्यूमेरिकल का आएगा और जनरली इसमें आएगा डी ब्रॉगली वेवलेंथ पे बेटा, डी ब्रॉगली वेवलेंथ के ऊपर न्यूमेरिकल श्योर है बेटा आएगा। नेक्स्ट जो है ट्वेल्थ नंबर चैप्टर एटम, इस चैप्टर में भी पाँच क्वेश्चन है चार नंबर के, जिसमें दो ऑब्जेक्टिव है आपके, एक फिल इन द ब्लैंक है और एक वेरी शॉर्ट है और एक शॉर्ट क्वेश्चन है बेटा। ये टोटल पाँच क्वेश्चन आएँगे। नेक्स्ट जो है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस जो है वो तीन नंबर के क्वेश्चन है और टोटल तीन क्वेश्चन आएँगे। एक होगा आपका ऑब्जेक्टिव, एक वेरी शॉर्ट और एक शॉर्ट बेटा, एक वेरी शॉर्ट और एक शॉर्ट क्वेश्चन जो होगा आपको देखने को मिलेगा। सेमीकंडक्टर की बात करते हैं, सेमीकंडक्टर में सिंपल से तीन क्वेश्चन है, टोटल चार नंबर के हैं। एक सी सेक्शन में बनेगा लॉन्ग क्वेश्चन जो नो डाउट कारी पे बनेगा, एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक फिल इन द ब्लैंक है और एक लॉन्ग क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से जो है बेटा आपका पेपर जो होगा वो सेट होगा ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग। तो आप, तो बेटा आप अपने बोर्ड की प्रिपरेशन कर रहे हो तो अपने टेबल पे इस सेटअप को जरूर अपने पास रखें कि किस चैप्टर में से कौन सा क्वेश्चन किस वैरायटी का बन रहा है, तो आप उसको उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर करें तो आपको बोर्ड के अंदर बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। बहुत ही जल्द अपन फिजिक्स के ईच चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होंगे वो डिस्कस करेंगे और जो तुम्हारे लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे बेटा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर बेटा। ओके।
अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे दो मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊँगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं, मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं।